नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले हैं Bihar board की तरफ से जो model paper जारी किया गया है इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2021 के लिए जो model paper जारी किया गया है,
तो हिंदी का model paper जारी किया गया है, उसका सॉल्यूशन देखने वाले हैं और एक एक करके अच्छे से सॉल्यूशन देखने वाले हैं। आपको हिंदी का पेपर में दिया रहेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट, फुल मार्क्स रहेगा हंड्रेड, जिसको तीन घंटा पंद्रह मिनट में सॉल्व करना रहेगा। और कुछ निर्देश भी दिया रहेगा, तो आप अपना निर्देश पढ़ लीजिएगा। model paper जो है विद्यार्थियों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, इससे बहुत क्वेश्चन जो है एग्जाम में आपको टकरा सकता है। और यहाँ पे दिया है एक से एक सौ तक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से आपको किन्हीं पचास मतलब कि किन्हीं पचास का ही जवाब देना रहेगा। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है। अर्धनारीश्वर शीर्षक पाठ के लेखक कौन है? तो अर्धनारीश्वर शीर्षक पाठ के लेखक जो है रामधारी सिंह दिनकर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Ramdhari Singh Dinkar. और रामधारी सिंह दिनकर जो है राष्ट्रकवि के रूप में फेमस है। अगर पूछ देगा राष्ट्रकवि कौन है तो रामधारी सिंह दिनकर होगा। और इनका जन्म जो है बिहार के बेगूसराय ज़िले में हुआ है। अगर ये पूछ देगा कि कितना ईस्वी में हुआ है तो रामधारी सिंह दिनकर का जो जन्म है 1908 ईस्वी में बिहार के बेगूसराय ज़िले में हुआ है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। शिक्षा शीर्षक संभाषण के वक्ता कौन है? शिक्षा शीर्षक संभाषण के वक्ता कौन है? तो जे कृष्णमूर्ति। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, J Krishnamurti जो है शिक्षा शीर्षक संभाषण के वक्ता हैं। मलयज का मूल नाम क्या था? तो मलयज का मूल नाम क्या था? तो इसका हो जाएगा Bharat Bharat ji Srivastava. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, भरत जी श्रीवास्तव मलयज का जो है मूल नाम था। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। परगीत और समाज किस विधा की रचना है? परगीत और समाज जो है ये किस विधा की रचना है? तो निबंध, ललित निबंध। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ललित निबंध की विधा है। उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है? उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है? तो ये जो है चरित्र प्रधान है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर, चरित्र प्रधान। उसने कहा था, इसमें जो है लहना सिंह के बारे में बताया गया है। और अगर पूछ देगा उसने कहा था कि नायक कौन है तो लहना सिंह होगा। और इस कहानी में जो है अमृतसर शहर के बारे में वर्णन किया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिपाही की माँ शीर्षक पाठ के रचयिता कौन है? सिपाही की माँ शीर्षक पाठ के रचयिता कौन है? तो मोहन राकेश। इसका मतलब करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Mohan Rakesh. सिपाही की माँ जो है तो इस शीर्षक पाठ के रचयिता मोहन राकेश है। Question number seven, Om Prakash Valmiki, Om Prakash Valmiki के माता पिता का नाम है। ओम प्रकाश वाल्मीकि के माता पिता का नाम है तो मुकुंदी देवी एवं छोटन लाल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मुकुंदी देवी एवं छोटन लाल जो है ओम प्रकाश वाल्मीकि के माता पिता का नाम है। क्वेश्चन नंबर एट, भगत सिंह का जन्म कब हुआ था? तो भगत सिंह का जन्म जो है वो कब हुआ था? तो 28 सितंबर 1907। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 28 सितंबर 1907 ईस्वी को भगत सिंह का जन्म हुआ था। सदानीरा किस नदी को निर्मित निमित्त बनाकर लिखा गया है? सदानीरा जो है किस नदी को निमित्त बनाकर लिखा गया है? तो गंडक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गंडक नदी को निमित्त बनाकर सदानीरा लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर टेन, धांगर शब्द का अर्थ ओराव भाषा में क्या होता है? तो धांगर शब्द का अर्थ जो है ओराव भाषा में क्या होता है? तो धांगर का मतलब होता है कुआं खोदने वाला या तालाब खोदने वाला या गड्ढा जो होता है कुआं, वही खोदने वाला होता है। तो ऑप्शन में तो दिया नहीं है। देखिए भाड़े का मजदूर, क्योंकि कुआं और तालाब जो है खोदता है, कौन खोदता है? तो भाड़े का मजदूर ही खोदता है। तो मेरे ख्याल से इसका जो है राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन सी होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन, चंपारण में गांधी जी के चमत्कार की कथा किसने लिखी थी? चमत्कार में जो प्रोटेस्ट चला था गांधी गांधी मतलब कि चंपारण सत्याग्रह जो चला था चंपारण में, तो उस चमत्कार की कथा किसने लिखी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राधा कृष्ण हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जयप्रकाश नारायण की पत्नी का क्या नाम है? तो जयप्रकाश नारायण की पत्नी का क्या नाम है? तो इसका हो जाएगा प्रभावती देवी। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका right answer, Prabhavati Devi. Question number thirteen, Karbak शीर्षक कविता किसने लिखी है? करबक शीर्षक कविता किसने लिखी है? तो जायसी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जायसी। जायसी का पूरा नाम है मलिक मोहम्मद जायसी। अगर ऑप्शन में रहेगा मलिक मोहम्मद जायसी तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि जायसी का ही पूरा नाम है मलिक मोहम्मद जायसी, और ये जो है शेरशाह सूरी के काल के कवि हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सूरदास किस भाषा के कवि हैं? सूरदास जो है वो किस भाषा के कवि हैं? तो ब्रज भाषा के कवि है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ब्रज भाषा के कवि हैं। सूरदास जो है ब्रज भाषा के प्रमुख कवि माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, छत्रसाल दशक के रचनाकार कौन हैं? तो छत्रसाल दशक के रचनाकार कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भूषण। छत्रसाल दशक के रचनाकार जो है भूषण है। जयशंकर प्रसाद की भाषा कौन सी है? तो जयशंकर प्रसाद की भाषा जो है वो कौन सी है? तो खड़ी बोली है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा खड़ी बोली, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तुमुल कोलाहल कलह में शीर्षक कविता के कवि कौन है? तुमुल कोलाहल कलह में शीर्षक कविता के कवि कौन है? तो जयशंकर प्रसाद हो जाएगा इसका right answer, option number A हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद। हेनरी लोपेज कहाँ के रहने वाले थे? हेनरी लोपेज जो थे वो कहाँ के रहने वाले थे? तो कांगो अफ्रीका। राइट आंसर हो जाएगा इसका option number D, Congo Africa के रहने वाले थे।
कवि भूषण को भूषण उपाधि किसने दी? कवि भूषण को जो भूषण की उपाधि किसने दी? तो राज रुद्र शाह, राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी, राजा रुद्र शाह जो है कवि भूषण को भूषण की उपाधि दी थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अधिनायक कैसी कविता है? अधिनायक जो है वो कैसी कविता है? तो व्यंग्यात्मक, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, व्यंग्यात्मक कविता है अधिनायक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, जूठन के हेडमास्टर का नाम क्या है? जूठन के हेडमास्टर का नाम क्या है? तो कलीराम, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कलीराम है जूठन के हेडमास्टर का नाम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, जे कृष्णमूर्ति किस रूप में देखे जाते हैं? जे कृष्णमूर्ति किस रूप में देखे जाते हैं? तो जे कृष्णमूर्ति जो है दूसरे बुद्ध के रूप में देखे जाते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दूसरे बुद्ध के रूप में। Question number twenty three, Namvar Singh, Namvar Singh किस पत्रिका के संपादक रहे हैं? तो नामवर सिंह जो है किस पत्रिका के संपादक रहे हैं? तो आलोचना, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका राइट आंसर, आलोचना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, हिंदी साहित्य का सूर्य किसे कहा जाता है? तो हिंदी साहित्य का सूर्य जो है सूरदास को कहा जाता है, ऑप्शन बी हो जाएगा इसका right answer. Question number twenty five, चांद का मुंह टेढ़ा, चांद का मुंह टेढ़ा है कविता संग्रह के रचयिता कौन है? तो गजानन माधव मुक्तिबोध, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गजानन माधव मुक्तिबोध हो जाएगा इसका right answer. Question number twenty six, इत्यादि शब्द का संधि विच्छेद है। इत्यादि शब्द का संधि विच्छेद है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इति प्लस आदि, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। और संधि जो है वो तीन प्रकार के होते हैं, संधि तीन प्रकार के होते हैं, आपको पता भी होगा। स्वर संधि पहला होता है स्वर संधि, दूसरा होता है व्यंजन संधि, दूसरा व्यंजन संधि, और तीसरा जो होता है वो होता है विसर्ग संधि। स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, संधि तीन प्रकार के होते हैं। गायक शब्द का संधि विच्छेद है, गायक शब्द का संधि विच्छेद है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गै जोड़ अक, गायक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, परमार्थ शब्द का संधि विच्छेद है, तो परमार्थ शब्द का संधि विच्छेद होगा परम जोड़ अर्थ, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, परम जोड़ अर्थ हो जाएगा परमार्थ शब्द का संधि विच्छेद। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, विद्यार्थी शब्द का संधि विच्छेद है, तो विद्यार्थी शब्द का संधि विच्छेद हो जाएगा विद्या जोड़ अर्थी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर।
दुर्गम शब्द का विलोम होगा, विलोम शब्द मतलब उल्टा शब्द, तो दुर्गम शब्द का विलोम हो जाएगा सुगम, दुर्गम का विलोम सुगम हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, अनुकूल शब्द का विलोम होगा, तो अनुकूल शब्द का विलोम हो जाएगा प्रतिकूल, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अनुकूल, जैसे हमारा वातावरण अनुकूल है तो अनुकूल का विलोम हो जाएगा प्रतिकूल। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, आरोही शब्द का विलोम होगा, आरोही शब्द का विलोम होगा अवरोही, आरोही शब्द का विलोम अवरोही होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। बचपन में सुनने को मिलता होगा आरोही क्रम अवरोही क्रम, क्वेश्चन दिया मतलब कि दिया गया रहता है हिंदी मतलब मैथमेटिक्स में, और कहा जाता है कि आरोही क्रम में सजाए अवरोही क्रम में सजाए, तो वही आरोही अवरोही क्रम है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, विराग शब्द का विलोम होगा, विराग शब्द का विलोम होगा तो अनुराग होगा, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर, विराग शब्द का हो जाएगा अनुराग। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, आँखों का तारा होना मुहावरे का अर्थ है, आँखों का तारा होना मुहावरे का अर्थ है प्रिय होना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, प्रिय होना। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, ऊँट के मुंह में जीरा मुहावरे का अर्थ होगा, ऊँट के मुंह में जीरा मुहावरे का अर्थ होगा अधिक खाने वाले को कम खुराक मिलना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर, अधिक खाने वाले को कम खुराक। कान काटना मुहावरे का अर्थ होगा, कान काटना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा चतुर होना, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर, चतुर होना मतलब कोई चालाकी से किसी को बेवकूफ़ बनाना। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, घी के दिए जलाना मुहावरे का अर्थ है, घी के दिए जलाना मुहावरे का अर्थ है प्रसन्नता व्यक्त करना, option number B, option number B हो जाएगा इसका राइट आंसर, प्रसन्नता व्यक्त करना। नगर शब्द का विशेषण होगा, तो नगर शब्द का विशेषण होगा नागरिक, नगरीय नहीं होगा, नागरिक होगा। नगर शब्द का विशेषण, विशेषण जो होता है, विशेषण वह शब्द होता है संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है, संज्ञा के साथ लगकर विशेषण जो है ये शब्द संज्ञा के साथ लगकर संज्ञा की विशेषता बताता है। और विशेषण आठ प्रकार के होते हैं, विशेषण जो है आठ प्रकार के होते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, रंग शब्द का विशेषण होगा, तो रंग शब्द का विशेषण होगा रंगयुक्त, ये तो नहीं होगा, और रंगबाज ये भी नहीं होना चाहिए, बेरंग ये भी नहीं होना चाहिए, रंगीन हो चाहिए होना चाहिए मेरे ख्याल से। रंग शब्द का जो है विशेषण रंगीन होना चाहिए। और आप लोग देखिएगा आप लोग के हिसाब से कौन सा होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन मैं आंसर लिख के रख रहा नहीं हूँ, वैसे पढ़ रहा हूँ क्वेश्चन और आंसर अपने मन से बता रहा हूँ, तो आप लोग भी बताइएगा। श्योर नहीं हूँ रंगीन, पर भी मतलब कि फिर भी रंगीन होना चाहिए मेरे ख्याल से, और आप लोग के ख्याल से क्या होना चाहिए वो कमेंट करके बता दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, पत्थर शब्द का विशेषण होगा, तो पत्थर शब्द का विशेषण होगा पथरीला, ऑप्शन बी हो जाएगा इसका राइट आंसर, पथरीला।
भारत शब्द का विशेषण होगा, तो भारत शब्द का विशेषण होगा भारतीय। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। तो देखिए गौर से देखिएगा, यहाँ पे भारतीय इसमें भरतीय है, तो ऑप्शन नंबर बी मत मार दीजिएगा, वो गलत हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जीव जंतु शब्द कौन समास है? तो जीव जंतु शब्द जो है द्वंद्व समास है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका राइट आंसर, द्वंद्व समास, जीव जंतु। अब जैसे भाई बहन, माता पिता द्वंद्व समास होता है, वैसे ही जीव जंतु भी द्वंद्व समास है। क्वेश्चन नंबर 43, नीलांबर शब्द कौन समास है? तो नीलांबर शब्द जो है कर्मधारय समास है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कर्मधारय समास है नीलांबर शब्द। क्वेश्चन नंबर 44, भरपेट शब्द कौन समास है? भरपेट शब्द जो है अव्ययी समास है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अव्ययी भाव समास। चिड़ियामार शब्द कौन समास है? तो चिड़ियामार शब्द जो है तत्पुरुष समास है। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका राइट आंसर, तत्पुरुष समास। क्वेश्चन नंबर 46, सभा शब्द, सभा शब्द कौन लिंग है? तो सभा शब्द जो है ये स्त्रीलिंग होगा। इसमें बहुत सारे लोग जो है कंफ्यूज हो जाते हैं, पुल्लिंग होगा कि स्त्रीलिंग होगा, लेकिन मेरे ख्याल से ये स्त्रीलिंग होना चाहिए और स्त्रीलिंग ही होगा। क्वेश्चन नंबर 47, जल शब्द कौन लिंग है? तो जल और पानी ये शब्द जो है ये पुल्लिंग होता है, जल शब्द पुल्लिंग है। और अगर पूछ देगा नदी, तो नदी जो है नदी स्त्रीलिंग होता है, लेकिन जल जो है जल और पानी पुल्लिंग होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A. Question number 48, दल शब्द कौन लिंग है? दल शब्द कौन लिंग है? तो पुल्लिंग है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पुल्लिंग। क्वेश्चन नंबर 49, रुमाल शब्द कौन लिंग है? तो रुमाल शब्द जो है ये पुल्लिंग है। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, पुल्लिंग। क्वेश्चन नंबर 50, उपवन शब्द में उपसर्ग कौन है? तो उपवन शब्द में उपसर्ग जो है वो उप है। उपसर्ग, उपसर्ग जो है शब्द के शुरू में आता है और शब्द के साथ लगकर उसका अर्थ बदल देता है। और एक होता है प्रत्यय, प्रत्यय जो है शब्द के लास्ट में आता है और शब्द के साथ लगकर शब्द का जो है अर्थ बदल देता है। तो इसमें टोटल 100 क्वेश्चन है, जिसमें 50 क्वेश्चन का सॉल्यूशन हम लोगों ने देखे हैं। तो इससे आगे का जो क्वेश्चन है नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, मतलब इसका हिंदी का जो पार्ट 2 बनाएंगे ना तो उसमें देखेंगे। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि जब मैं इसका नेक्स्ट पार्ट बनाऊं, अपलोड करूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि वो लोग भी इससे अपना आंसर मिला सकें। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।